अस्सलाम वालेकुम। दिवाली में यूज़ किए हुए दियों को क्या फेंकने जा रहे हैं? बिल्कुल भी ऐसी गलती मत कीजिएगा, क्योंकि इन दियों की मदद से आपके बहुत सारे पैसे बचने वाले हैं, आपका बहुत सारा समय बचने वाला है और साथ के साथ आपकी बहुत सारी परेशानियों का आज खात्मा भी होने वाला है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, फुल वीडियो को वॉच कीजिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही यूज़फुल वीडियो होने वाली है। और अगर वीडियो पसंद आए ना तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो टाइम को ज़ाया नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि जी सबसे पहला हमारा जो दियों से लेके आइडिया है वो क्या है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है कि एक बाउल में पानी ले लेना है, गर्म पानी लेना है और उसके अंदर जी हमको डाल देना है वॉशिंग पाउडर। आप वॉशिंग पाउडर की जगह डिश वॉश जेल का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा जी, ये हम क्यों बना रहे हैं ये सॉल्यूशन, ये आपको बताते हैं। हम जो दिए लिए हैं ना हमने, वो सारे के सारे बहुत ही ज़्यादा ऑयली हैं क्योंकि वो यूज्ड हैं। तो पहले उनका हमें सारा ऑयल निकालना है, उसमें से जितना भी चिकनाहट है, उसमें जितनी भी महक है, हमको पहले वो निकालनी है और उसके बाद में हम उन दियों को यूज़ में लेकर के आएंगे और अपनी बहुत सारी परेशानियों को आज ख़त्म कर देंगे। तो जी इसमें हमने वॉशिंग पाउडर मिलाया, अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया और ये दियों में जो बाती रखी हुई थी ना, वो बाती हम निकाल ले रहे हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि दियों में कितना ज़्यादा ना चिकनापन है, ये तेल तेल हो रहा है इनमें। तो जब हम इनको गर्म पानी के अंदर डालेंगे वॉशिंग पाउडर के साथ में, तो इनका सारा का सारा तेल निकल जाएगा, ठीक है ना। इसमें से जितना भी ऑयल होगा या घी होगा वो सबका सब निकल जाएगा। पंद्रह से बीस मिनट हमको ऐसे ही रहने देना है और आप देखिए कितना साफ़ दिया हो चुका है, लग ही नहीं रहा है कि यूज्ड है, ऐसा लग रहा है कि अभी नया नया दिया हम लोगों ने निकाला और उसको पानी में डिप करके रखा था। अच्छा जी, पंद्रह मिनट के बाद में हमको अपने दिए निकालने हैं और साफ़ पानी में एक बार इनको अच्छे तरीके से धुल लेना है। तो आप देख सकते हैं कि दिए कितने ज़्यादा साफ़ हो चुके हैं, बस जो थोड़ी बहुत कालिख लगी हुई है वो आग की वजह से सिर्फ वही है, बाकी का सारा ऑयल, सारी चिकनाहट सब अच्छे तरीके से हमारे दियों में से साफ़ हो चुकी है। यहाँ तक कि ऑयल और घी की जो महक होती है ना, वो भी ख़त्म हो चुकी है दियों में से। तो हमने सारे दिए निकाल लिए हैं, इनको हम पानी से वॉश कर लेंगे एक बार और उसके बाद में इन दियों को हम किसी बर्तन में रख देंगे उल्टा करके, ताकि इसका सारा का सारा जो पानी है वो अच्छे तरीके से निकल जाए और हमारे ये जो दिए हैं ना वो फिर से यूज़ करने के लिए तैयार हो जाएं। और इसके बहुत सारे इस्तेमाल होते हैं जी। आप अपने तो अपने अपने अगल बगल पड़ोस रिश्तेदारों के यहाँ के जो दिए होंगे ना वो भी उठा करके इकट्ठे कर लेंगे, इस बात की गारंटी मैं देती हूँ। तो ये देखिए हमने सारे दियों को निकाल लिया है पानी में से और उसके बाद में इनको हमने सूखने के लिए रख दिया था और सारा पानी इसमें से निकल चुका है। ये देख सकते हैं आप कि सारे दियों में से पानी निकल चुका है। अब हम इनका इस्तेमाल करेंगे और देखेंगे जी कि सबसे पहला हमारा जो आइडिया है वो क्या है। उसके लिए सबसे पहले ले लेंगे हम एक प्लेट और उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच भर करके आटा। आप आटे की जगह ना गमले की मिट्टी भी यूज़ कर सकते हैं, वैसे मैंने यहाँ पर आटा ही यूज़ किया है। आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा और उसके बाद में जी हम इसमें डाल देंगे डिश वॉश जेल। आप अगर डिश वॉश जेल की जगह अगर आप वॉशिंग पाउडर यूज़ करते हैं ना तो फिर आप इसमें थोड़ा सा पानी डालिएगा ताकि ये डो टाइप का बन जाए, मतलब एकदम आपको पतला वाला डो नहीं बनाना है।
ठीक है ना? आपको थोड़ा सा टाइट टाइप टाइट टाइप का डो बनाना रहेगा। तो हमने यहाँ पे वॉशिंग पाउडर का क्योंकि यूज़ किया था तो हमें पानी की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं पड़ी। दो चार बूंद पानी की भी ज़रूरत पड़ेगी, जबकि हम ये सब चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो सिर्फ इनको इकट्ठा करने के लिए हमें ज़रा सा दो चार बूंद पानी डालना पड़ेगा इसमें। उसके अलावा हमें बिल्कुल किसी भी पानी की या किसी भी और लिक्विड की ज़रूरत नहीं है। तो हमने यहाँ पे वॉशिंग पाउडर लिया, सॉरी डिश वॉश जेल लिया। डिश वॉश जेल की जगह आप वॉशिंग पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप वॉशिंग पाउडर यूज़ कर रहे हैं ना तो फिर आप इसकी जगह पर आ, मतलब कि ये डिश वॉश जेल जो आप लिक्विड रहेगा उसकी जगह पे आप विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना, उसको डो बनाने के लिए। तो ये यहाँ पे हमने पानी हल्का सा दो चार बूंद डाला और ये देख सकते हैं आप कि हमारा डो टाइप का बन करके तैयार हो चुका है। अब जी हम क्या करेंगे, हम ले लेंगे दिया और दिए के अंदर ना इस पूरे डो को, मतलब कि जो हमारा मिक्सचर बनकर तैयार हुआ था ना, इसको हम इसके अंदर भर देंगे। खूब अच्छे तरीके से हमको दबा दबा के इसको भर देना है। अब आप सोचेंगे कि इसको हम क्या करेंगे, तो जी बहुत ही ज़बरदस्त इसका यूज़ होने वाला है। इससे जो है ना, हम अभी पहले इसको भर लेते हैं और उसके बाद में इसको हम रख देंगे सूखने के लिए। आप इस तरीके के और भी दिए बना सकते हैं और ये जो है ना हमारे बर्तनों को धुलने का काम करेगा। हमारा बिल्कुल भी सर्फ साबुन नहीं लगेगा इसकी वजह से और हमारे सारे बर्तन जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएंगे। इसको हम पहले सूखने के लिए रख देते हैं। ये देखिए अच्छे तरीके से सूख चुका है। तो जी चलिए और देखते हैं कि इसका इस्तेमाल हम कहाँ और कैसे करेंगे। तो देखिए हम ले लेंगे अपना तवा और आप देख सकते हैं कितना गंदा तवा हो रहा है ये। अभी मैंने इसमें रोटियां बनाई थी और ये देख सकते हैं आप आटा पूरा चिपका हुआ है यहाँ पर और इसको धुलने में भी ना बड़ी दिक्कत होती है। हम इस पर पूड़ी पराठे बहुत सारी चीज़ें बनाते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो तवा है ना वो बहुत ही ज़्यादा ऑयली और चिकना हो जाता है और अच्छे तरीके से साफ़ नहीं होता है। आप जब इस दिए की मदद से अपने लोहे के तवे को, लोहे की कढ़ाई को साफ़ करेंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएगा, सारा ऑयल निकल जाएगा और एकदम आपका तवा जो है ना वो एकदम से ऑयल फ्री हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से ये साफ़ हो जाएगा। आप देख सकते हैं आटे की वजह से क्या होता है ना कि आपका जो दिया है वो टूटेगा नहीं। अगर आप खाली दिया लगाओगे तो आपका दिया बहुत जल्दी टूट जाता है। तो आप आटा लगाओगे जब तो इसमें से आटा और वॉशिंग पाउडर और सब कुछ हमने डाला हुआ था वो धीरे धीरे निकलता रहेगा, जिसकी वजह से हमारे तवे की जो है ना वो सफाई हो जाएगी और दिए की वजह से जो है ना जितनी भी इसमें काली परत है ना वो सारी साफ़ हो जाएगी। आप देख सकते हैं तवा मेरा पहले कैसा था और अब कैसा है, कितना साफ़ हो चुका है। इस तरीके से आप ना और भी दिए बना करके रख सकते हैं और साल साल भर के लिए आप इसको बना कर रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब होने वाला नहीं है। बस आपको क्या करना है कि जब अगर आपको ना इसको स्टोर करना है तो आपको उसमें आटे की जगह मिट्टी रखनी होगी। उम्मीद है ये वाला आइडिया आपको पसंद आया होगा। चलिए देखते हैं कि नेक्स्ट आइडिया क्या है। तो जी नेक्स्ट आइडिया भी बड़ा ही ज़बरदस्त है। इसके लिए हमने फिर से एक दिया ले लिया है और उसके बाद में हम चलते हैं अपने पेड़ों की तरफ में, अपने पौधों की तरफ में। तो जब कभी हम अपने पौधों में पानी डालते हैं ना और धार से अगर वो पानी जाता है तो ये जड़ को जो है ना वो नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि पानी जो है वो डायरेक्ट जो जड़ के अंदर चला जाता है और इससे हमारे जो है ना पेड़ जो है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से दिया रख लेना है पहले और दिया रखने के बाद में जब आप दिए में पानी डालोगे तो उससे क्या होगा कि ये पानी डायरेक्ट आपके पेड़, पेड़ों की जड़ में नहीं जाएगा, आपके पौधों की जड़ में नहीं जाएगा, बल्कि दिया, दिए में होते हुए जाएगा, जिसकी वजह से ये पानी जो है ना आपके पेड़ों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, आपके पौधों की जड़ें जो है ना वो बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं पड़ेंगी, ख़राब नहीं होंगी। तो आप भी इसी तरीके से आप अपने पौधों को पानी दीजिएगा और आप देखिए कि कितनी अच्छे तरीके से ग्रोथ करेंगे, बिल्कुल भी ये सड़ेंगे नहीं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होएंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला आइडिया भी ज़रूर से पसंद आया होगा। चलिए देखते हैं कि जी हमारा नेक्स्ट आइडिया क्या है। बड़ा ही ज़बरदस्त आइडिया होने वाला है ये भी। ये देखिए नमक, नमक का जो है ना कितना बुरा हाल हो चुका है। अच्छा जी, ये नमक सिर्फ अभी नहीं, बारिश में भी और सर्दियों में भी इस नमक का यही हाल हो जाता है। पूरा डिब्बे में चिपक जाता है, मॉइस्चर इसमें आ जाता है, हल्का हल्का पानी भी कभी-कभी आ जाता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, आपको ले लेना है एक फ्रेश दिया। अच्छा जी, ये दिया जो है ना ये आपको यूज़ नहीं लेना है, जो दिया आपके बचे हुए होंगे उन्हीं को लेना है और नमक के अंदर रख देना है। और ये दिया जो है ना आपके नमक में से पूरा मॉइस्चर जो है ना वो एब्जॉर्ब कर लेगा, बिल्कुल भी नमक आपका ख़राब नहीं होगा, मतलब कि बिल्कुल भी पानी पानी नहीं होगा और बिल्कुल भी जो है ना डिब्बे में बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। जैसा आप लेकर के आए हो फ्रेश नमक वैसे के वैसा ही रहेगा। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला आइडिया भी ज़रूर से पसंद आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया क्या है। तो जी नेक्स्ट आइडिया के लिए सबसे पहले हमको ले लेना है ग्रेटर और एक ले लेना है दिया, और इस तरीके से दिए को ना हमें अच्छे तरीके से ग्रेट कर लेना है पहले। और बहुत ही ज़बरदस्त से ये सॉल्यूशन बनाने जा रही हूँ मैं। आप इसको देख करके ना मुझे बिल्कुल भी शुक्रिया अदा किए बगैर बिल्कुल नहीं रह पाओगे जी। बहुत ही ज़बरदस्त सही आइडिया है, क्योंकि मेरी बहुत सारी बहनें जो है ना वो इस परेशानियों से दो चार हमेशा होती ही रहती हैं। तो उन सभी लोगों के लिए आज इस सॉल्यूशन लेकर के मैं आ चुकी हूँ। तो जी आपको सबसे पहले दिए को ग्रेट कर लेना है। इससे दो फ़ायदे होंगे। सबसे पहले आपका ग्रेटर जो है ना वो अच्छे तरीके से शार्प हो जाएगा। अच्छा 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 खासा यूज़ करने की वजह से, मतलब कि बार बार यूज़ करने की वजह से इसकी शार्पनेस ख़त्म हो जाती है और हमारा जो ग्रेटर है वो भी ख़राब हो जाता है। लेकिन जब हम दिए को इससे ग्रेट करते हैं तो ये अच्छे तरीके से हमारा जो है ग्रेटर है ना वो अच्छे तरीके से शार्प हो जाता है। अच्छा जी, ये जो मिट्टी का हमने पाउडर बनाया था इसको हम क्या करेंगे, इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे थोड़ा सा विनेगर। आप अपने ज़रूरत के मुताबिक ही डालिएगा, मेरे से थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था तो खैर इसको मैंने बना लिया है सॉल्यूशन को। और ये देख सकते हैं आप कि ये कढ़ाई में ना पीछे की साइड में जो तांबे की कोटिंग हुई होती है वो कितनी गंदी लग रही है ना, तो इसको हम इसी सॉल्यूशन से साफ़ करेंगे और आप देखेंगे कि कितने अच्छे तरीके से चमक जाएगा, एकदम नए के तरीके से ये हो जाएगा। और इस तरीके से आप लोग अपने तांबे के, पीतल के, एल्यूमिनियम के बर्तनों को भी अच्छे तरीके से साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से साफ़ होते हैं, आपको बिल्कुल भी जो है ना इसको रगड़ने की, घिसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एकदम चमक जाएंगे, शाइन आ जाएगी। पहले ही यूज़ में आप जो है ना इसको देखेंगे और आपको रिज़ल्ट समझ में आ जाएगा कि इसका रिज़ल्ट क्या है। आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने ये सॉल्यूशन लगाना स्टार्ट किया है ना, मेरी कढ़ाई में जो कॉपर की जितनी भी वो लगी थी, कोटिंग लगी हुई थी ना, वो चमकनी स्टार्ट हो गई है। तो आप देख सकते हैं, इसको हम लगा करके ना थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख देंगे, दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। और उसके बाद में जो है ना हम आपको इसको धो करके दिखाएँगे कि किस तरीके से ये साफ़ हो जाती है। आपको लाइव रिजल्ट दिखाएँगे, आपको बिल्कुल भी कोई भी पीताम्बरी वगैरह या कोई और भी केमिकल लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसी तरीके से नॉर्मल मिट्टी को मतलब कि जो मिट्टी के दिए वगैरह होते हैं ना, मिट्टी के बर्तन होते हैं, उनको ग्रेट करिए, उसमें विनेगर डाल लिए और उसके बाद में आप अपने जितने भी तांबे के, पीतल के और एल्यूमिनियम के बर्तन हैं, उनको आप साफ़ कर सकते हैं। अच्छा जी, ये देख सकते हैं आप कि मैंने दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको रख दिया था और उसके बाद में हल्के हल्के हाथ से इसको फिर से एक बार रगड़ लिया है ताकि ये जहाँ जहाँ सूख गया होगा वहाँ वहाँ से ये निकल जाए, छूट जाए और अच्छे तरीके से साफ़ हो जाए। उसके बाद में हम इसमें पानी डाल देंगे हल्का हल्का और आप देख सकते हैं कि सारी कोटिंग जो है ना वो कितने अच्छे तरीके से शाइन करने लग गई है। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला जो आइडिया ये भी ज़रूर से पसंद आया होगा। इसी तरीके से आप लोग भी अपने तांबे के, पीतल के और एल्यूमिनियम के बर्तनों को अच्छे तरीके से साफ़ कर सकते हैं बिना किसी भी एफर्ट के, बिना किसी भी मेहनत के, बिना किसी भी खर्चे के, कोई भी पीताम्बरी, कोई भी केमिकल लाने की अब आपको ज़रूरत नहीं है। चलिए देखते हैं जी हमारा नेक्स्ट आइडिया क्या है। बहुत ही ज़बरदस्त ये वाला आइडिया भी होने वाला है। तो इसके लिए सबसे पहले हमको गैस ऑन कर लेनी है और उसके ऊपर हमको रख देना है जी एक दिया। ये जो दिया है ये भी हमारा एकदम फ्रेश दिया है और ये दिए ना आप अपने घरों में अक्सर करके रखे रहा करिए, किचन में बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं, आपके खाने को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। तो दिए को सबसे पहले हमें अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है, एकदम से ये काला पीला लाल हो जाना चाहिए, इतना ज़्यादा गर्म कर लेना है इसको। और जब ये गर्म हो जाएगा तो हम क्या करेंगे जी, दूसरे साइड में मेरी चाय चढ़ी हुई है और ये चाय देखिए खौल चुकी है, इसमें हम ये गरम गरम दिए को डाल देंगे और देखेंगे जैसे ही हम दिए को डालते हैं ना कितने अच्छे तरीके से झाग बन करके तैयार हो चुके हैं। अच्छा जी, ये जो है ना हमारे घर में ही नो कॉस्ट जो है ना वो कुल्हड़ वाली चाय बन करके तैयार हो चुकी है, तंदूरी चाय जिसको कहते हैं वही चाय बन करके तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छी आती है टेस्ट में। आप इसको बना करके एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप ना नॉर्मल चाय पीना बिल्कुल ही भूल जाएंगे, आपको सिर्फ और सिर्फ यही चाय पसंद आएगी। और कहीं अगर आपने अपने मेहमानों को ये चाय बना करके पिला दी तो वो तो आपके हाथ की चाय के दीवाने ही हो जाएंगे। इस तरीके से एक बार चाय बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनती है, बहुत ही ज़्यादा जो है ना टेस्टी बनती है और बहुत ज़्यादा इसमें अच्छी सी एक महक आ रही होती है, जैसे कि लगता है कि तंदूर टाइप में आप चाय बना करके लेके आए। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, इसको आप बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। थोड़ा सा हम इसको खौला लेना है ताकि मिट्टी का जितना भी फ्लेवर है ना वो अच्छे तरीके से इसके अंदर में चला जाए। इसको धो करके और आपको अच्छे तरीके से सुखा करके रख लेना और नेक्स्ट टाइम इसको आप फिर से यूज़ कर सकते हैं। चाय को छान लेंगे और उसके बाद में जो है ना आप देख सकते हैं कि चाय का जो कलर है वो कितना अच्छा आया है। बिल्कुल होटल वाली जो नहीं, होटल नहीं, जो ढाबे वाली चाय होती है ना, बिल्कुल वो वाली चाय लग रही है। तो उम्मीद है कि आप लोग को मेरा ये वाला आइडिया भी ज़रूर से पसंद आया होगा। इस वाली चाय को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। चलिए देखते हैं जी नेक्स्ट आइडिया क्या है। नेक्स्ट आइडिया बड़ा ही ज़बरदस्त है। दीपावली में आप सभी लोगों ने अपने अपने घरों में मोमबत्तियाँ तो जलाई होंगी और जो मोमबत्तियाँ बच गई होंगी और सिर्फ दीपावली में ही नहीं।
ऐसे नॉर्मल भी हम लोग अपने घरों में जो मोमबत्तियाँ जलाते हैं ना, तो उसमें से जो छोटे छोटे टुकड़े बच जाते हैं, जो यूज़लेस हो जाते हैं, उनको आप ले लीजिए, उनको बिल्कुल भी फेंकिएगा नहीं, बिल्कुल भी ज़ाया मत कीजिएगा। और उनको जो है ना आपको इस तरीके से इकट्ठा कर लेना है। बहुत ही ज़बरदस्त आइडिया है ये मोमबत्तियों को लेकर के। आपको अपने घर की जितनी मोमबत्तियाँ हैं ना, उस तरीके से आपको इकट्ठा कर लेना है और इकट्ठा करने के बाद में आपको क्या करना है जी मैं बताती हूँ। अच्छा जी, इसका ये जो धागा है ना, इसको बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, ये भी बहुत ही ज़्यादा काम का है। उसके बाद में हमें गैस की तरफ चलना है और गैस पे आप इसको रख देंगे दिए को, और ये जो मोम है ना, ये अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगी। आप चाहें तो डबल बॉयलर में इसको बना सकते हैं, आप चाहें तो किसी भी बेकार जो आपका बर्तन हो, जो यूज़लेस हो, आप उसमें भी इसको बना सकते हैं। मैंने डायरेक्ट ही इसको जो है ना दिए में बनाया है, क्योंकि मुझे दिए में ही इसका काम भी है, तो मैंने डायरेक्ट इसी में बना लिया है कि दूसरे बर्तन करने से, गंदे करने से कोई मतलब नहीं है, इसी में बना लिया जाए। अच्छा जी, ये आप देख सकते हैं कि मोम जो है ना वो मेल्ट होना स्टार्ट हो चुकी है और ऑलमोस्ट जो है ना ये मेल्ट हो ही चुकी है। अब हम इसको उतार लेंगे और उतारने के बाद में इसको थोड़ा सा मिला लेंगे ताकि जितनी भी मोम रहेगी वो सब मेल्ट हो जाएगी अच्छे तरीके से। उसके बाद में इसमें दो डाल देंगे कपूर की गोलियों को अच्छे तरीके से पाउडर बना करके। तो ये कपूर की गोलियों को मैंने अच्छे तरीके से ना पीस दिया, पीसने के बाद में इसको डाल दिया इसके अंदर में और इसको अच्छे तरीके से हमें एक बार मिक्स कर लेना है। उसके बाद में जी हमें क्या करना है हम आपको बताते हैं। हम आप जो इसका धागा था ना, उसको हमने एक टूथपिक में अच्छे तरीके से फोल्ड रैप कर लिया था, मतलब कि उसको अच्छे तरीके से लपेट दिया था। और लपेटने के बाद में हम इसको जो है ना, आप देख सकते हैं निकल गया। मैं फिर से इसको लपेट देती हूँ और लपेटने के बाद में हम इसको रख देंगे इस दिए के अंदर में, मतलब कि जो कैंडल की जो धागा था ना, उसको हम इसके अंदर रख देंगे। और रखने के बाद में जो है हम इसको रख देंगे सूखने के लिए, मतलब कि ठंडा होने के लिए। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको रूम में ऐसे ही रख दीजिए, थोड़ी देर में ही अच्छे तरीके से जो है ना सूख जाएगी, आ, मतलब कि ठंडी हो जाएगी। लेकिन अगर टाइम नहीं है तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, जैसे कि मैंने इसको फ्रिज में रखा था। ठंडा होने के बाद में जो है ना इसको निकाल लेंगे फ्रिज में से बाहर और उसके बाद में हम इसको जलाएंगे। इससे हमारे दो काम होंगे। सबसे पहला काम तो जी ये होगा कि ये जो है ना जब भी कभी लाइट चली जाएगी तो आप इस दिए को जला सकते हैं, अपने घर को रोशन कर सकते हैं, सबसे पहला काम। दूसरा काम ये होगा कि इसमें क्योंकि मिला हुआ है कपूर, और कपूर मिलने की वजह से आपके घर में एक बहुत ही प्यारी सी खुशबू आएगी और इस खुशबू की वजह से जो है ना आपके घर में मक्खी मच्छर बिल्कुल भी नहीं आएंगे। कपूर की महक से तो वैसे भी सबके सब बहुत ही ज़्यादा दूर भागते हैं। और तीसरी चीज़ जो है ना, आपकी जो वेस्ट मोमबत्तियाँ थी वो सबके सब यूज़ हो चुकी हैं, आपके पैसे भी बच गए और आपकी बहुत सारी परेशानियों का खात्मा भी हो गया, मतलब कि मक्खी और मच्छरों से भी आपको छुटकारा मिल गया। अच्छा जी, नेक्स्ट आइडिया हमारा क्या है, जब भी कभी हम आटा जो है ना छानते हैं छन्नी छलनी में डाल करके, तो आटा हमारा इधर उधर भागता है, तो आपको क्या कर लेना है, एक दिया लेना है, इस तरीके से छलनी में रख देना और उसके बाद में आपको आटा छानना है। आप देखेंगे कि बिल्कुल भी आटा इधर उधर नहीं जाएगा, आपकी छलनी में भी बिल्कुल भी आटा चिपकेगा नहीं। और आप देख सकते हैं कि अच्छे तरीके से आटा जो है ना हमारा वो छन चुका है, बिल्कुल भी हमारी छन्नी में चिपका नहीं है, पूरी छलनी एकदम से साफ़ सुथरी है।
तो इस तरीके से आप भी जो है ना दियों को यूज़ कर सकते हैं आटा वगैरह छानने के लिए। और उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला जो आइडिया है ये भी ज़रूर से पसंद आया होगा। आप चाहे जितना भी आटा इसमें छान लीजिए, बिल्कुल भी आटा आपका बर्तन में से बाहर नहीं जाएगा, आपकी छलनी जो है वो बिल्कुल भी गंदी नहीं होएगी। चलिए देखते हैं जी हमारा जो नेक्स्ट आइडिया है वो क्या है। बड़ा ही ज़बरदस्त आइडिया होने वाला है ये वाला भी। तो जी इसके लिए सबसे पहले हमको ले लेना है फिर से एक दिया, और दिए को लेने के बाद में जितनी भी हमारे पास में बातियाँ थी ना वो सारी बाती हमको इसमें डाल देनी है। और उसके बाद में जी ले लेना है हमको तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ते को हम अच्छे तरीके से क्रश करके इस दिए के अंदर डाल देना है। और उसके बाद में जी हमको इसके अंदर डाल देनी है दो लौंग। तो आप दो लौंग ले लीजिए इसमें, और दो लौंग लेने के बाद में हम इसमें डाल देंगे जी दो कपूर। तो कपूर की जो गोलियां हैं ना उसको अच्छे तरीके से हमने ऐसे जो है तोड़ लिया था हाथ की मदद से, बहुत ही अच्छे तरीके से बहुत ही इजीली टूट जाती है। एकदम पाउडर बना लिया था दो गोलियों का, और उसके बाद में हम इसको जला लेंगे माचिस से। बहुत ही अच्छा आइडिया है ये, इसको आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इस समय पे मच्छर जो है ना बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। इसको आप ले जाइए अपने कमरे में, जिस जगह आपको लगता हो कि बहुत ज़्यादा मच्छर आते हैं वहाँ पर ले जाइए और ले जा कर के रख दीजिए। उसको थोड़ा सा आपको जलने देना है, और जब रुई जो है ना वो थोड़ा सा आग पकड़ने लगेगी तो फिर आप इसको बुझा दीजिएगा, ठीक है ना। और बुझने के बाद में इसमें से जो धुआं निकलेगा उससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी, यानी कि तेज़ पत्ते की, लौंग की और कपूर की महक तो आएगी आएगी। साथ के साथ आपके घर से जितनी भी जो है ना मक्खी और मच्छरें होंगे ना उन सबको भी ये भगा देगी और बहुत ही अच्छी एक पॉजिटिविटी लेकर के आएगी आपके घर में। बहुत ही प्यारी सी एक महक आती है इससे, और उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला जो आइडिया ये भी ज़रूर से पसंद आया होगा। अच्छा जी, अब इसकी जो आग है उसको बुझा देगी और इसमें से जो धुआं निकलेगा ना वो धुआं हमारे बहुत काम का है, क्योंकि ये जो धुआं रहेगा यही मच्छरों को भगाएगा और यही धुआं मक्खियों को भगाएगा। इस मौसम में जो कीड़े मकोड़े आ रहे हैं ना उन कीड़े मकोड़ों को भी भगाएगा। चलिए जी देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट आइडिया क्या है। अच्छा जी, सारे आइडियाज़ तो हो चुके हैं। अब ये जो दिए बचे हुए हैं ना, इन दियों को रखने का समय आ गया है। तो इनको अगर आपको सेफ और आ, स्टोर करके रखना है ना तो आप इसको अगर ऐसे ही रखोगे तो टूट जाएंगे। तो आपको क्या करना है, कोई भी एक डिब्बा ले लेना और डिब्बे के अंदर में आपको इस तरीके से अपने सारे दियों को रख लेना है और इनको आप साल भर के लिए अच्छे तरीके से स्टोर कर सकते हो। बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। जब भी आप इनको यूज़ करना चाहें डिब्बे को खोलिए और अपने दियों को निकाल करके आप यूज़ कर लीजिए। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वाला आइडिया भी ज़रूर से पसंद आया होगा। अच्छा जी, अगर आप लोगों को मेरे आज के आइडियाज़ पसंद आए हों तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, छोटा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर से दे दीजिएगा जिसमें अपना फीडबैक ज़रूर से बताइएगा आपको मेरे आइडियाज़ कैसे लगे और कौन सा वाला आइडिया आप लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद आया है। अगर आपको कोई भी एक आइडिया पसंद आया हो तो अपने फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के रिलेटिव्स के साथ में वीडियो को शेयर ज़रूर से कीजिएगा ताकि ये सारे के सारे आइडियाज़ उनको भी काम आ सकें और उनकी ज़िंदगियों को आसान बना सकें। तो आज की वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं हम आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नए टिप्स एंड ट्रिक्स और हैक्स के साथ में। तब तक के लिए मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।